जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 3 अक्टूबर 2020 को India ने Shaurya missile के एक नए वर्जन को सक्सेसफुली टेस्ट किया है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि Shaurya इंडियन डिफेंस फोर्सेस के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट missile है, जो कि स्पेशली China को टारगेट करने के लिए बनाई गई है और India की बाकी सारी missile से बिल्कुल अलग है। आज के इस Guarding India video में हम आपको Shaurya missile की अमेजिंग कैपेबिलिटीज के बारे में बताएंगे, बट उससे पहले जिसने भी अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को इनेबल करना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं फिर। Shaurya India की एक नई ballistic missile है जिसे DRDO ने डेवलप किया है और इसकी रेंज 700 किलोमीटर से ज्यादा है। Shaurya missile India की बाकी missile से बिल्कुल अलग है क्योंकि ये एक long-range strike ऑप्शन वाली missile होगी जिसे दुश्मन के एरिया में काफी अंदर के टारगेट्स को डिस्ट्रॉय करने के लिए यूज किया जाएगा। पहले कुछ लोग ये मानते थे कि Shaurya missile India की सबमरीन लॉन्च्ड ballistic missile यानी SLBM Sagarika K-15 missile का लैंड वर्जन है, क्योंकि दोनों की रेंज लगभग एक जैसी थी। लेकिन DRDO ऑफिशियल्स ने सागरिका K-15 SLBM और Shaurya मिसाइल्स के बीच में कोई भी लिंक होने से बार-बार इनकार किया है। DRDO के अनुसार Shaurya missile को Indian Armed Forces के लिए एक long-range strike missile की तरह स्पेशली बनाया गया था। अभी Indian Armed Forces के पास 150 किलोमीटर से रेंज वाली सॉलिड फ्यूल्ड प्रहार ballistic missile है। 150 किलोमीटर से दूर के टारगेट्स के लिए India के पास लिक्विड फ्यूल्ड 250 किलोमीटर से रेंज वाली पृथ्वी 2 missile है। इसके अलावा 350 किलोमीटर से रेंज वाली पृथ्वी 3 missile भी है। इससे दूर की रेंजेस के लिए Indian Armed Forces 400 kilometre से रेंज वाली brahmos सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल्स का यूज करती है। इसके बाद सीधे 700 टू 1200 किलोमीटर से रेंज वाली अग्नि 1 missile आती है, जो कि पाकिस्तान के लिए बनाई गई एक न्यूक्लियर missile है और जिसका आर्म फोर्सेस कन्वेंशनल strike के लिए यूज नहीं करती है। इन सभी missile की रेंज से आप देख सकते हैं कि अभी तक Indian Armed Forces के पास 400 टू 700 किलोमीटर के बीच के रेंज के टारगेट को हिट करने के लिए कोई भी missile नहीं थी और इसी रेंज को कवर करने के लिए 700 किलोमीटर रेंज वाली Shaurya missile बनाई गई है। Shaurya missile Indian Armed Forces को एक हमेशा तैयार, बहुत तेज और काफी एक्यूरेट स्ट्राइक कैपेबिलिटी देने के लिए डिजाइन किया गया है, जिसे किसी भी इमरजेंसी में तुरंत ही यूज किया जा सके। आपको ये जान के आश्चर्य होगा कि India के लिक्विड फ्यूल वाली पृथ्वी missile के फ्यूल टैंक को लॉन्च करने का ऑर्डर मिलने के बाद भरा जाता है, जिसमें लगभग 30 मिनट से भी ज्यादा टाइम लगता है, जो कि वॉर में बहुत ही लेट होगा। इसके अलावा पृथ्वी missile को सपोर्ट देने के लिए लगभग 15 से 20 व्हीकल्स लगते हैं, जिसमें से हर एक व्हीकल का एक स्पेशल काम होता है। 15 से 20 व्हीकल्स होने के चलते पृथ्वी missile को ढूंढना एनिमी फोर्सेस के लिए बहुत आसान होता है और ये खतरा हमेशा बना रहता है कि एनिमी फोर्सेस पृथ्वी missile के रिफ्यूलिंग के दौरान ही उस पर अटैक ना कर दे। इसीलिए Shaurya को एक सॉलिड फ्यूल ballistic missile बनाया गया है, जिसमें पृथ्वी मिसाइल की तरह रिफ्यूलिंग नहीं करनी होती है, बल्कि इसे ऑर्डर मिलने पर तुरंत ही लॉन्च किया जा सकता है। Shaurya missile एक स्पेशली डिजाइन कंपोजिट कैनिस्टर्स लॉन्चर्स में सील्ड रहती है, जिसकी वजह से इस पर बाहर के वेदर और ह्यूमिडिटी का कोई भी असर नहीं पड़ता है। Shaurya missile के इस कंपोजिट कैनिस्टर लॉन्चर को एक बड़े ट्रक, जिसे हम ट्रांसपोर्टर इरेक्टर लॉन्चर यानी टीईएल कहते हैं, पर लगाया जाता है। इस तरह के कैनिस्टर वाले टीईएल को यूज करने के तीन फायदे हैं। पहला एडवांटेज कि इस पृथ्वी मिसाइल की तरह 15 से 20 ट्रक्स की जरूरत नहीं होती। दूसरा एडवांटेज कि ये ट्रक Shaurya missile को कभी भी लेकर जा सकते हैं और इसलिए इन्हें ढूंढना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन होगा। तीसरा एडवांटेज है कि कैनिस्टर टीईएल Shaurya missile को ऑर्डर मिलने के कुछ ही मिनट्स में फायर कर सकता है, जिससे इन्हें आर्मी बहुत ही जल्दी एनिमी टारगेट्स को डिस्ट्रॉय कर सकती है। टीईएल के अलावा Shaurya missile को अंडरग्राउंड मिसाइल साइलोज में भी छुपाया जा सकता है। ये मिसाइल साइलोज बहुत ही अच्छी तरह एनिमी प्लेन्स और सैटेलाइट से कैमोफ्लेज रहते हैं, इसीलिए चाहे Shaurya missile को कैनिस्टर टीईएल में या अंडरग्राउंड मिसाइल साइलो में रखा जाए, एनिमी के लिए Shaurya missile की लोकेशन उसके लॉन्च होने से पहले जानना बहुत ही मुश्किल होगा। लेकिन Shaurya missile की सबसे बड़ी एडवांटेज लॉन्च होने के बाद पता चलती है। एक rapid strike ऑप्शन होने के चलते Shaurya missile एक high speed और हाई मैन्यूवरेबल टू स्टेज वाली सॉलिड फ्यूल्ड ballistic missile है। Shaurya ballistic missile low altitudes पर भी Mach 7.5 यानी 9261 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर उड़ती है। अपनी इसी तेज स्पीड के चलते Shaurya missile 700 kilometre दूर के किसी भी टारगेट को 500 सेकंड से भी कम समय में डिस्ट्रॉय कर देती है और इसी स्पीड के चलते एनिमी रडार्स और anti missile defences Shaurya missile को रोक नहीं पाते हैं। एक्चुअली Shaurya missile एक एडवांस न्यू जनरेशन सिस्टम है जिसमें हाई परफॉर्मेंस और बहुत ही इफिशिएंट प्रोपल्शन सिस्टम लगाए गए हैं। Shaurya missile बहुत ही एक्यूरेट मिसाइल है जो कि बिना जीपीएस सिग्नल्स के भी अपने टारगेट्स को हिट कर सकती है। लॉन्च के तुरंत बाद Shaurya missile 50 किलोमीटर की हाइट तक जाती है और उसके बाद एक हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल की तरह एक फ्लैट ट्रैजेक्टरी में उड़ने लगती है। इसीलिए कुछ लोग Shaurya missile को हाइब्रिड मिसाइल भी कहते हैं, क्योंकि Shaurya missile में hypersonic missile और ballistic missile दोनों की क्वालिटीज होती हैं। अपने टारगेट के पास पहुंचने के बाद Shaurya missile अपने टारगेट की तरफ बहुत तेज से मनूवर करती हुई जाती है, जिससे एनिमी एयर डिफेंस मिसाइल इसे रोक नहीं पाएंगे। फाइनली Shaurya missile अपने टारगेट को 20 से 30 मीटर की एक्यूरेसी से हिट करती है। अब बात करते हैं Shaurya missile के एक और इंटरेस्टिंग फीचर की। Shaurya missile एक टन यानी 1000 किलोग्राम वॉरहेड को 700 किलोमीटर तक डिलीवर कर सकती है, लेकिन अगर Shaurya missile का पेलोड को कम कर दिया जाए तो इसकी रेंज बढ़ती जाती है। इसीलिए Shaurya missile की रेंज को लगभग 700 से 1900 किलोमीटर तक माना जाता है, जबकि इसकी पेलोड कैपेबिलिटी 200 किलोग्राम से 1000 किलोग्राम के बीच है। Shaurya missile में न्यूक्लियर वॉरहेड्स भी लगाया जा सकता है, लेकिन हमें उम्मीद है कि इसमें कन्वेंशनल वॉरहेड्स लगाए जाएंगे। Shaurya missile को स्पेशली चाइना के लिए ही डेवलप किया गया है, क्योंकि लॉन्च होने के सिर्फ 500 टू 700 सेकंड्स के अंदर ही Shaurya missile तिब्बत के पास के किसी भी चाइनीज बेस को डिस्ट्रॉय कर सकती है। इससे पहले China ने तिब्बत में इंडियन आर्मी बेसिस को टारगेट करने के लिए डोंगफेंग मिसाइल जैसे कि डी एफ इलेवन मिसाइल्स जिसकी रेंज 300 टू 700 किलोमीटर होती है, डी एफ फिफ्टीन मिसाइल्स जिनकी रेंज 600 टू 900 किलोमीटर होती है और डी एफ सेवनटीन मिसाइल जिसकी रेंज 1800 टू 2000 किलोमीटर होती है, इन सभी को ऑलरेडी डिप्लॉय कर रखा है। इंडिया चाइना वॉर के दौरान चाइनीज आर्मी की ये मिसाइल्स जिन्हें People's Liberation Army Rocket Force यानी P L A R F operate करती है, इंडियन आर्मी बेसिस को डिस्ट्रॉय करने में यूज कर सकती है, जिससे चाइनीज आर्मी को वॉर में बहुत ही ज्यादा एडवांटेज मिल सकता है। लेकिन Shaurya missile के डिप्लॉय होने के बाद इंडियन आर्मी चाइना के किसी भी मिसाइल अटैक का 500 सेकेंड से भी कम समय में जवाब दे सकती है। आखिर में मैं टीम Guarding India की तरफ से सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा कि Shaurya ballistic missile Chinese army की डोंगफेंग सीरीज के शॉर्ट और मीडियम रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स जो कि ऑलरेडी तिब्बत में डिप्लॉयड हैं के थ्रेट का एक बहुत ही सॉलिड जवाब है और आने वाले समय में Shaurya missile India China border पर डिप्लॉय भी की जाएगी। लेह और अरुणाचल में Shaurya missile का डिप्लॉयमेंट ये इंश्योर करेगा कि Indian arm forces Chinese conventional missile attack का बहुत ही इफेक्टिव जवाब दे सके। इसी के साथ इस वीडियो को हम यहाँ पर एंड करते हैं और आपकी क्या राय है Shaurya missile को लेकर, प्लीज हमें अपने कमेंट्स के माध्यम से जरूर बताइए और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल नोटिफिकेशन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। हम इसी तरह आपके लिए Indian Armed Forces से रिलेटेड वीडियोस लाते रहेंगे। मिलते हैं फिर नई वीडियो में। जय हिंद।